। । । Marvel Cinematic Universe को ट्री थाउसेंड मिनिट्स, ट्री तरी फिल्म्स, त्री फिल्म्स, ट्री फ्रेसस और टैन एर्ट्स लगाय थे Thanos को मेंदान मिलाने के लिए और Marvel Cinematic Universe में जी जान लगाती थी सबी Avengers और Thanos Coach की Foss के साथ आमनिसाम मिलाने के लिए और ये बतागी के लिए कि Thanos कितना powerful, कितना खतरना विलन है जबकि Avengers Infinity War और Avengers Endgame तक Thanos खतरना तो दूर की बात कोई विलन ही नहीं था तो आज हम लोग इसी topic पर बात केने वाले हैं पहले मैं आप लोगों कोई ये बतातूं कि ये सारी information सिर्फ movies से नहीं रही है तो हो सकता है कि शायद आप लोगों को इसमें कोई हिंट मिल जाए तो अब हमें मिलने वाले हिंट और Thanos के Marvel Cinematic Universe में विलन ना होने के धड़ती हिला देने वाले evidence का ध्यान रटते हुए Start the video Hello guys मैं हुजुनियर और आज मैं ये पूरूफ एने वाला हूं कि Thanos Marvel Cinematic Universe में फिरन नहीं था अब आप लोगों पूछेंगे कि ये कैसे तो इसमें मुझे आप लोगों से कुछ सवाल के चवाब बिचाहिए जो आप मुझे कमेंट सेक्षिर में मता सकते हैं और ये साबित होगा सिर्फ और सिर्फ त्री पॉइंट्स में पॉइंट A Thanos did it by himself Thanos को जजबात मेराने के लिए ये सबसे बड़ा पॉइंट है क्योंकि Thanos ने अपना काम करवाने के लिए कुछ लोगों को काम पर रखा था जैसा कि लोगी और रोरिन और थैनोस ने सिर्फ ये ओफ रखा था कि उसे सिर्फ इम्विविटी स्टोंस चाहिए जिसके बदले वह उने मुह मांगी रखन दे सकता है पर यहां योगी ने टेसरेक के बदले अर्थ पर राज करना चाहा और हमारे गुंगर्ट वाले बाबू रोरिनी ने तो दुखाई दे दिया था यह कहते हुए कि वह बच्चा नहीं है जिसके बाद थैनोस की फिर गई थी क्या मेरा मितलब दिमाग और यह तो जाइब जिवात है तो अब माली है मेरे सवाल की मेरा पहना सबर यह है कि अगर कोई आपका काम ना करे तो क्या आपकी फिर भी यह नहीं दिमाग थैनोस का उसकी बेटियों के साथ बढ़ता हो पहले मैं आप दोगों को यह बता दूँ कि थैनोस से बहुत ही खन्यवाद में था टाइटन के एक छोटे से गाउं का और वो आने वाले सभी मुश्की पड़ा को चानता था आगे बहुत चाही जग्य होने वाली है और थैनोस का इस दुनिया में कोई नहीं था सिवाए उसकी गोर्द लिए बेटियों के और क्योंकि आने वाले वक्त में मार काट बहुत ज्यादा बढ़ने वाली थी तो इस लिए थैनोस ने अपनी बेटी अबर जुन किया ताके वो आने वाले वक्त में अपने पैरल पर कड़ी हो सके और किसी के सामने अपना सर जुका कर उसकी गुलाम ना करे बहले ही थैनोस की दुने बेटिया एडापेट थी अब बार यह मेरे दूसरे सवाल की तो अब आप बताईए कि क्या आप अपनी बेटी या फिर अपनी बेटे को किसी के सामने अपना सर जुका अगर उसकी गुलाम करता देखना चाहोगे या फिर आप उन लोगों को इजददार और काभी बनाना चाहोगे पॉइंट सी थैनोस हाफदा युनिवर्स दरसल जिसे हम लोग थैनोस हाफदा युनिवर्स कह रहे हैं असल में वो थैनोस प्रटेक्टा युनिवर्स है क्योंके वो देख चुका था कि ज्यादा आबादी बढ़नी के वज़ा से उसका घरी में बनके टाइटन द्रह की तरह सारा युनिवर्स एक दिन खतम हो जाएगा और इसी लिए थैनोस ने बीच का रास्ता रिकारा उसकी सोच ये थी कि अगर दुनिया की सारी पॉप्रिशन आदी करती जाए तब बचे हुए आदे लोग खोब तरक्षी करेंगे और उसने वैसा ही किया तो अब आप ही बताएगे हर को ये चाहता है कि हमारी तरक्षी हो और वो चाहता था कि सारी दुनिया की तरक्षी हो और ऐसी सोज तो कोई अच्छा याद मी रख सकता है थैनोस की सोच तो सहीं थी मगर उसका तरीखार गलत था बचाहे इसके कि थैनोस कुन इंग्रिटी स्टोन से थोड़े और पैरनेट करना सकता था और अगर थैनोस ऐसा करता तब थैनोस मार और सिर मेरिक इनट का सबसे बेस्ट ही होता थैनोस का तरीखाव अविस्टी घलत ही हो पर आप लोग मुझे ये बताईए कि क्या थैनोस की सोच गलत थी और इंसक के बाद जब थैनोस ने फ्यूचर में इतना अच्छा काम करनी के बाद अपना ज़र धड़ से अलग होते होए देखा तब थैनोस का घलत तरीखा बुरी सोच में बदल गया और अब वो बना विलन और अब उसने आकरी कल तक मिनाना चाहा और यहां ये बाद जाहिर हो गई कि बुराई का अंजम बुराई होता है तो यह थे वो तीम पॉइंट्स जिससे के यह साविश होते हैं कि थैनोस कोई विलन नहीं था एवेंदर्स एंड गेम तर थैनोस से बहुत ही अच्छा आप भी था जिसने आने मारी न्यू जिमरेशन के लिए अपनी सबसे कीमती ची है नाचरल प्रिसोर्स को भी खराब कर दिया इसका अंदुसान बेशक हम ही को होना है और हम से पहरे एनिमल्स और बड्स को इसका सामना करना पाणा है तो वाइस मैं आप लोगं से यहीं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग पानी कम फर्च करें और अपने आज पास अप अब शूंठ चुल इए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना होलें thank you guys this is Junior and you are super super safe earth for future generations peace